काफी सारे लोग Hero Equipments को अपग्रेड करके अपने ores को वेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किस तरीके से आपको अपने ores का बेस्ट यूज करना है, कौन से Hero Equipment आपको अपग्रेड करने चाहिए, कौन से आपको अवॉइड करने चाहिए। और गाइस मेरे पास यहाँ पे लगभग थर्टी थाउजेंड शाइनी ores भी हैं, तो उनको आज के इस वीडियो में हम लोग यूज भी करने वाले हैं। तो उससे आपको काफी हद तक एक आइडिया मिल जाएगा भाई किन चीजों को करना है। एंड देखो भाई मैं अटैक्स जैसे करता हूँ उसके हिसाब से मैं करूंगा, तो सबको एकदम सेम कॉपी नहीं करना है, मतलब मैं सिर्फ आपको आइडिया देने के लिए बता रहा हूँ। सबसे पहले गाइस यहाँ पे अपना जो नया वाला एपिक Equipment है जायंट गॉन्टलेट, ये Hero Equipment काफी पावरफुल है और करंटली इसके अंदर एक ऐसी ग्लिच भी चल रही है जिससे भाई इसकी यहाँ पे एबिलिटी यूज होने के बाद इस पे कोई भी डैमेज भी नहीं पड़ता है। तो एक तरह से इसके पास वार्डन की जो इटर्नल टोम की एबिलिटी है वो भी इसके पास है। तो इसको मैं यहाँ पे बोलूंगा सभी लोग लेवल 15 एटलीस्ट कर लेना, अगर आप टाउन हॉल 13, 14, 15 किसी 16 में भी हो, क्योंकि ये लेवल 15 तक काफी पावरफुल है। उसके बाद लेवल 27 ऑफ कोर्स मैक्स होगी तो बहुत ही पावरफुल हो जाएगी, पर उसमें आपको बहुत ज्यादा ores लगेंगे, तो उसके लिए यहाँ पे आप एकदम इंस्टेंटली प्लान मत करो, बाद के लिए देख लेना। फिलहाल एटलीस्ट लेवल 10 से 15 के बीच में आप इसे रख लोगे तो मोस्ट ऑफ अटैक्स में काफी बढ़िया काम करेगा। और गाइस अगर आप लोग यहाँ पे लोअर टाउन हॉल पे, स्पेशली टाउन हॉल 8 से लेकर टाउन हॉल 11 तक 10 तक, तो भाई एक बहुत ही अंडररेटेड Hero Equipment है जो काफी आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। अगर आप लोग क्वीन चार्ज करते हैं, हाइब्रिड करते हैं, भाई ये best hero equipment है आपके लिए। मैं करता नहीं हूं तो इसलिए मैंने अपग्रेड नहीं किया। अगर आप करते हैं क्वीन चार्ज या अपना हाइब्रिड वगैरह तो उसमें कैसे काम करेगा, एक साइड से आप किंग के साथ फनलिंग करोगे तो जब भी किसी डिफेंस को या फिर किसी बिल्डिंग को हिट करेगा तो इसकी हेल्थ रिकवर होगी। तो लेवल 1 का आप बस देख रहे हो, लेवल मैक्स अगर इसका आप कर लोगे लेवल 18 यानी लेवल 10 जो भी आपके टाउन हॉल पे मैक्स है, तो ये इतना परफेक्टली काम करेगा कि एक साइड पूरे बेस की तो अपना वैम स्टैट से और किंग के साथ ही आप निकाल लोगे। और किस यहाँ पे बात आ रही है कौन से अटैक्स के लिए कौन से यहाँ पे Hero Equipment बेस्ट है, तो मैंने इसके ऊपर वीडियो ऑलरेडी बना रखी है best hero equipment for every hero, उसको आप चेकआउट कर सकते हैं सारे बेस्ट कॉम्बिनेशंस देखने के लिए। अब गाइस बात करते हैं टाउन हॉल 9 और 10 वाले प्लेयर्स के लिए। ये वाला Hero Equipment जो आप देख रहे हो ना भाई, टाउन हॉल 9 और 10 वाले इसको मैक्स सबसे पहले कर लेना। ये Hero Equipment इतना बेस्ट है भाई कि ये पूरा बेस जो है उसका सेंटर आप उड़ा सकते हो एक ही एबिलिटी शॉट में। पर टाउन हॉल 12, 13, 14, 15, 16, स्पेशली टाउन हॉल 14 के बाद तो यहाँ पे बहुत ही कम यूज में आता है और बहुत ज्यादा इसको परफेक्टली यूज करना पड़ता है वरना, और इसके लिए काफी ज्यादा स्किल्स भी चाहिए, इसलिए यहाँ पे मैं इसको ये नहीं बोलूंगा कि सभी के लिए, पर एटलीस्ट टाउन हॉल 9 और 10 पे चीजें काफी सिंपल होती हैं। 11 तक भी एक बार आप कंसिडर कर सकते हो उसको मैक्स करना। चाहे आप किसी भी टाउन हॉल पे अगर आप लोग यहाँ पे क्वीन चार्ज, क्वीन वॉक कुछ भी करते हो, हाइब्रिड वगैरह करते हो ना, तो भाई इस वाले Hero Equipment को आपको कर लेना चाहिए मैक्स, क्योंकि ये आप रिप्लेस कर सकते हो अपनी यहाँ पे बेसिकली आर्चर पपेट से। अपने हीलर पपेट आपको ज्यादा हेल्प करेंगे कंपेयर टू आर्चर पपेट, या आपकी क्वीन चार्ज में भी आपको हेल्प करेंगे। तो आपको हीलर्स भी सिर्फ दो लेके जाने पड़ेंगे और इसकी एबिलिटी से आप तीन एक्स्ट्रा हीलर्स एक्टिवेट कर सकते हो। लेकिन मोस्ट ऑफ लोग जो कि स्पैम अटैक्स करते हैं भाई ये वाला कॉम्बिनेशन मुझे ना बेस्ट लग रहा है, जो क्वीन का अपना डिफॉल्ट कॉम्बिनेशन है। मैं तो इसको बिल्कुल छेड़ नहीं रहा हूं, मैं ऐसे यूज कर रहा हूं, काफी बढ़िया काम कर रहा है। लेकिन इनको भी मैंने यहाँ पे सबसे पहले प्रायोरिटी नहीं दी है। सबसे पहले हम प्रायोरिटी देने वाले हैं गाइज वार्डन को।
वार्डन को इसलिए वो आपको मैं रीजन समझाता हूँ। अब देखो भाई, मैं जो अटैक स्ट्रेटजी यूज कर रहा हूँ यहाँ पे मोस्टली हमारा जो है रूट राइडर्स और इलेक्ट्रो टाइटन्स होते हैं। अब इनको यहाँ पे ना मोस्टली जो पीछे सपोर्ट मिलता है वो होता है वार्डन का। काफी इंपॉर्टेंट होता है वार्डन का रोल इस अटैक के अंदर। सेम अपना इलेक्ट्रो ड्रैगन अटैक हो जाए, चाहे अपने स्मैश अटैक्स हो जाए जहां पे सुपर बॉलर स्मैश आप करते हैं, उन सारे अटैक्स में एक चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस वो अपना वार्डन है। इसलिए हम लोग वार्डन के Hero Equipment सबसे पहले मैक्स करने वाले हैं। और यहाँ पे दो बेस्ट कॉम्बिनेशन है। सबसे पहले जो ग्राउंड स्पैम अटैक्स करते हैं, स्पेशली जहां पे ट्रूप की हेल्थ कम होती है, हॉग राइडर माइनर्स हो गए, या फिर आप लोग रूट राइडर भी यूज कर रहे हो, तो दोनों अपनी बुक्स को आप रख लीजिए। जो पहली बुक है आपके ट्रूप्स को यहाँ पे इनविंसिबल बना देगी, वहां पे आपके ट्रूप जो है किसी भी डैमेज को इम्यून कर लेंगे, उनको डैमेज पड़ेगा ही नहीं। और सेकंड वाली जो हमारी बुक है भाई, वो यहाँ पे जितनी भी उनकी हेल्थ मतलब लॉस हुई है ना, उसको रिकवर भी कर देगी। तो स्पेशली जब आप लोग कोर में घुस चुके हो, ऑलरेडी आपके ट्रूप काफी ज्यादा यहाँ पे उनकी हेल्थ कम हो चुकी है, तो पूरी तरीके से उनको हील कर देगा भाई ये अपना हीलिंग टोम। तो दोनों बुक का एक कॉम्बिनेशन ग्राउंड अटैक्स जो स्पेशली करते हैं ना भाई, तो उनके लिए बेस्ट चीज है। और सेकंड कॉम्बिनेशन ये कि इन दोनों में से किसी एक बुक को रिप्लेस कर दो अपने रेज जेम के साथ। और ये चीज टोटली डिपेंड करती है आप किस टाइप का अटैक करोगे। अगर आप स्मैश अटैक कर रहे हो तो आप ये वाली बुक रखना चाहोगे, और अगर आप लोग क्लासिक स्पैम अटैक कर रहे हो तो आप वापस से अपना इटर्नल टोम रखना चाहोगे और इसको रिप्लेस करना चाहोगे अपने रेज जेम के साथ। तो इसलिए हम सबसे पहले वार्डन की जो ये हीलिंग टोम वाली एबिलिटी है इसको अपग्रेड करने वाले हैं। एंड let's see कितने लेवल हम इसके अपग्रेड कर पाएंगे। लेवल टू ये हो चुका है, लेवल थ्री हो चुका है ये। एंड हमारे पास अब यहाँ पे शाइनी ओर्स ही मांगता रहेगा जहां तक मुझे पता है, लेवल इलेवन ट्वेल्व तक। अरे नहीं, बीच में ग्लोई ओर्स ही मांग रहा है, मेरे पास ग्लोई ओर्स की कमी पड़ सकती है, शाइनी ओर्स तो भर भर के हैं। अपग्रेड करते जाते हैं। चलिए यहाँ पे अठारह सौ ओर्स लग रहे हैं, यहाँ पे उन्नीस सौ ओर्स लग रहे हैं भाई साहब, यहाँ पे अपने दो हज़ार ओर्स लग रहे हैं, यहाँ पे इक्कीस सौ और चार सौ अपने ग्लोई ओर्स। ग्लोई ओर्स की कमी पड़ने वाली है, काफी क्लियरली समझ आने लग गया है यहाँ से। हमारे पास सिर्फ ग्यारह सौ ग्लोई ओर्स बचे हैं। अब यहाँ पे हमारा लेवल थर्टीन हो चुका है, लेवल फोर्टीन पे सिर्फ शाइनी ओर्स मांग रहा है, बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ पे अपना वापस से ग्लोई ओर्स मांगा इसने, यहाँ पे अपना शाइनी ओर्स। तो भाई सारे के सारे मैंने मतलब अपने जो बेसिकली ओर्स हैं वो इस अकेली हीलिंग टोम पे लगा दिया। आप समझ सकते हो मैं कितना इसको भाई भाई थोड़े से ग्लोई ओर्स और मिल जाएंगे आज क्लैन वॉर के बाद, तो इसे हम लोग एकदम मैक्स आउट कर देंगे। और हीलिंग टोम के बाद मैं मैक्स करने वाला हूं अपने रेज जेम या फिर अपने इटर्नल टोम में से किसी एक को, जिसको मैं मतलब आगे चल के फ्यूचर में यूज करने वाला हूं मोस्ट ऑफ टाइम। तो ये आपकी पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए। तो वार्डन के दो मेन Hero Equipment जो आप यूज करने वाले हैं उसको मैक्स करने के बाद मैं आपको सजेस्ट करूंगा, अगर आपके पास रॉयल चैंपियन अनलॉक्ड है तो आप इसको भी मैक्स कर लें। इसका एटलीस्ट एक Hero Equipment ये वाला मैक्स कर लें, अगला वाला बाद में देख लेना। एंड फिलहाल देखो मैं इसका यहाँ पर ये वाला Hero Equipment मैक्स नहीं कर सकता हूँ बिकॉज मेरे पास वापस से ग्लोई ओर्स की कमी पड़ गई, पर लेवल 17 हमने कर दिया। अब गाइस इसके बाद हमारा क्वीन का एक न्यू Hero Equipment यहाँ पर रूमर्स जो चल रही है आने वाला है भाई एपिक Equipment, उसको मैक्स करने के लिए और सब यहाँ से इकट्ठा करना स्टार्ट कर दो मेरे हिसाब से, बिकॉज इन दोनों में से किसी एक से उसको रिप्लेस मोस्ट लोग करने वाले हैं, आप भी करोगे हम भी करेंगे, तो उसके लिए भाई ओर्स इकट्ठा करके रखो। एंड अभी फिलहाल तो देखो हमारे ओर्स खत्म हो चुके हैं, हम लोग भी उस चीज़ के लिए इकट्ठा कर रहे हैं। एंड ओर्स अगर आपको और चाहिए तो एंड स्क्रीन पे आपको ये दो वीडियो दिख रही होंगी, इन दोनों वीडियो को आप चेकआउट कर सकते हो to get more ores and to get more tips for your blacksmith in Clash of Clans. मैं आपसे मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए कीप क्लैशिंग, पीस आउट। बल्कि आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। आपके स्क्रीन के राइट और लेफ्ट साइड पे आपको दो वीडियोस दिख रही होंगी इस वीडियो से रिलेटेड, तो उसे भी आप चेकआउट कर सकते हो। साथ ही में बीच में अपना 2nd Channel भी है तो उसको भी सब्सक्राइब कर लेना। मैं आपसे मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए कीप क्लैशिंग, पीस आउट।